नेपाल में उठते इस हिंधुएं और आग को देखकर भारत की चिंताएं वाजिब है क्योंकि दोनों ही देशों के बीच सीमाएं खुली हैं और बड़ी संख्या में दोनों के बीच आवाजाही होती रहती है बड़ी संख्या में सामान और कारोबारी रास्ता जो है वो दोनों के देशों के रिष्टों को मजबूत करता है रोटी बेटी का ही नाता नहीं है बलकि दोनों देशों के बीच धर्म का धागा भी मजबूत है जो एक दूसरे से उन्हें बानता है जिसकी आहिमियत राजडेता भी बखुबी समझते हैं सदियों से अयोध्या और जनकपुर का नाता अतूट है अविस्मनिय है और धर्म का प्रवचन सुनाने 17 अप्रैल को बाबा बागेश्वर धाम नेपाल के सुनसरी पहुँच रहे हैं और चार दिन तक यानि 21 अप्रैल तक उनका कारिकरम होना है बताया जा रहा है कि हिंदुवादी संगठन के कारिकरता उनके कारिकरम का जोर शोर से प्रचार प्रसार कर रहे थे इसी दोरान हिंदु और मुस्लिम पक्ष के बीच हिंसक जड़प शुरू हो गई जड़प इस कदर बढ़ी कि कई इलाकों में प्रशासन को कर्फियू लगाना पड़ गया मुस्लिम पॉपुलेशन्स जो है नेपाल की जड़तर तेराई के रीजन में है जो की भारत से बॉर्डर करता है तेराई रीजन नेपाल का हाला की परसंटेज कम है प्रन्तु सोशल मीडिया के चलते एंटिकरिसम बढ़ रहा है सोशल मीडिया में कुछ मुस्लिम से पोस्ट करा काओ और बीफ को लेकर के जिसके बदले में कुछ हिंदूस में वहाँ पर रिटालियेशन या प्रोटेस्ट हुई वो मामला बढ़ता गया यह पहली बार नहीं है जब बाबा बागेश्वर नेपाल पहुँच रहे हैं इससे पहले पिछले साल अगस्त में भी बाबा धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री नेपाल में कथा करने पहुँचे थे और उनके स्वागत में सलकों पर भीड का हुजूम जुटा था वैसे भी बाबा बागेश्वर गाहे बागाहे अपने बयानों से नेपाल को हिंदू राष्ट बनाने की हुँकार भरते रहते हैं दन्य है ये नगरी जहां प्रभूशी राम को भी हम लोग आदर्स के साथ बड़े प्यार सुने गालियां पबाते हैं ऐसा नेपाल हिंदू राष्ट यह भूमी जहां भगवान पस्पतिनाथ बिराजमान है इस भूमी पर आकर और आप लोगों की सद्धा देखकर हमें लग रहा कि हमें और पहले आ जाना चाहिए था बावा बागेश्वर की ये बात इसलिए भी अहम हो जाती है क्योंकि भारत को हिंदू राष्ट बनाने की वकालत वो लगातार कर रहा है वहीं नेपाल को भी एक बार फिर से हिंदू राष्ट बनाने की बावा बागेश्वर नसीहत देते हैं